हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Gyan Panchayat में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जनरल स्टडीज़। आज हम लोग जनरल स्टडीज़ के 40 महत्वपूर्ण सवाल और उसके जवाबों को जानेंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। पहला, वेग कैसी राशि है? तो उसका जवाब होगा वेग सदिश राशि है। दूसरा, संविधान के प्रारूप पर अंतिम वाचन कब समाप्त हुआ? तो उसका जवाब होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तीसरा, कौन सा तत्व सबसे ज़्यादा सक्रिय होता है? तो उसका जवाब है पोटेशियम। चौथा, किस स्थान पर बुद्ध ने पांच सन्यासियों के साथ संघ की स्थापना की थी? तो उस जगह का नाम था सारनाथ। पांचवा, उमा की तपस्या, शिव पार्वती, वसंत प्रमाण किस चित्रकार की उत्कृष्ट कृतियां हैं? ये कृतियां हैं नंदलाल बोस की। छठा, सौर मंडल की खोज किसने की थी? सौर मंडल की खोज कॉपरनिकस ने की थी। सातवां, भारत में निर्मित पहला उपग्रह प्रक्षेपण वाहन कौन सा था? तो उसका जवाब होगा एस एल वी थ्री। आठवां, राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग किस मंत्रालय के अधीन आता है? तो उसका जवाब होगा राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग स्वास्थ्य मंत्रालय के अधीन है। नौवां, वज्रयान बौद्ध धर्म में बुद्ध की संगनी को क्या कहा जाता था? तो उसका जवाब है तारा। दसवां, बनी ठनी किस चित्र शैली से संबंधित थी? इसका जवाब होगा किशनगढ़ शैली से। अस्सी प्रतिशत अधिक कोशिकाओं में पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो इसका जवाब होगा जल। कोशिकाओं में अस्सी प्रतिशत से अधिक जल पाया जाता है। बारहवां, संविधान सभा द्वारा कब संविधान को पारित कर दिया गया? तो इसका जवाब होगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तेरहवां, न्यूटन ने गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? तो न्यूटन ने गति का प्रथम नियम जड़त्व का नियम कहलाता है। चौदहवां, कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के तेरहवें शिलालेख में है। पंद्रहवां, विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग मोनालिसा किसकी कृति है? तो इसका जवाब होगा लियोनार्डो दा विंची की। सोलह, सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया किस ग्रह पर स्थित है? तो इसका जवाब है मंगल पर। निक्स ओलंपिया जो कि सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत है वह मंगल ग्रह पर स्थित है। सत्रहवां, सी ए डी का क्या तात्पर्य है? तो उसका फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। अठारहवां, शिशु मृत्यु दर में कितने वर्ष की आयु के पूर्व मृत शिशु को शामिल किया जाता है? तो इसका जवाब है एक वर्ष के पूर्व। उन्नीसवां, बाजार के निरीक्षक को क्या कहा जाता है? बाजार के निरीक्षक को शहाना ए मंडी कहा जाता है। बीसवां, मिथिला पेंटिंग किस राज्य की प्रसिद्ध चित्रकला शैली है? मिथिला पेंटिंग बिहार राज्य की प्रसिद्ध चित्रकला शैली है। इक्कीसवां, कौन सा तत्व सबसे कम सक्रिय होता है? इसका जवाब है सीसा। सीसा यानी कि लेड एलिमेंट सबसे कम एक्टिव होता है।
बाईसवां, संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो उसका जवाब होगा संविधान सभा के प्रारूप में कुल सात सदस्य थे। तेईसवां, सबसे छोटा कोशिकीय अंग कौन सा है? तो इसका जवाब है सबसे छोटा कोशिकीय अंग राइबोसोम है। चौबीसवां, अलाउद्दीन खिलजी ने किसे दीवाने रियासत नियुक्त किया था? तो इसका जवाब है अलाउद्दीन खिलजी ने मालिक याकूब को दीवाने रियासत नियुक्त किया था। पच्चीसवां, बेगम अख्तर गायन की किस विद्या से संबंध है? तो इसका जवाब है गजल गायकी से। छब्बीसवां, एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है? तो इसका जवाब है एक प्रकाश वर्ष बराबर nine point four six into ten twelve kilometre. सत्ताईसवां, ओलंपिक मशाल किस पदार्थ से प्रज्वलित की जाती है? तो इसका जवाब है सूर्य किरण से। अट्ठाईसवां, भारत में जिलों की कुल संख्या कितनी है?
तो इसका जवाब है 718। भारत में कुल जिलों की संख्या 718 है।
उनतीसवां, सल्तनत कालीन सुल्तानों के शासनकाल में किसके शासनकाल में सर्वाधिक दास थे? तो इसका जवाब है फिरोज शाह तुगलक। तीसवां, माइक पांडे किस क्षेत्र से संबंध है? माइक पांडे वन्य जीव पर फिल्म निर्माण से संबंधित है। इकतीसवां, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? संवेग यानी कि मोमेंटम, वेग यानी कि वेलोसिटी। जैसा कि हम लोग जानते हैं संवेग बराबर होता है एम वी यानी कि मास इंटू वेलोसिटी, तो मास बराबर होगा पी बाई वी यानी कि संवेग और वेग। तो इसका जवाब होगा द्रव्यमान। बत्तीसवां, संविधान सभा के झंडा समिति का अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जवाब है जे बी कृपलानी। तैंतीसवां, लोहा एक गंधक का मिश्रण कौन सा मिश्रण है? तो इसका जवाब है असमांगी मिश्रण यानी कि हेट्रोजेनियस मिक्सचर। चौंतीसवां, औरंगजेब ने शिवाजी के विरुद्ध किसे दक्कन का सूबेदार बनाकर भेजा था? तो उसका जवाब है औरंगजेब ने शाइस्ता खां को भेजा था। पैंतीसवां, यहूदी मेनुहिन किस वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक थे? तो उसका जवाब है वायलिन के। छत्तीसवां, सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग जिसका तापमान 1500 डिग्री सेल्सियस होता है क्या कहलाता है? वो कहलाता है सौर कलंक। सैंतीसवां, विश्व में सर्वप्रथम किस अंग का प्रत्यारोपण संभव हुआ? तो उसका जवाब है हृदय का यानी कि हार्ट का। अड़तीसवां, जनगणना की तर्ज पर मृत्यु गणना वाला पहला राज्य कौन सा है? जनगणना की तर्ज पर मृत्यु गणना वाला पहला राज्य कर्नाटक है। उनचालीसवां, किस मुगल बादशाह ने वसीयत लिखकर अपने पुत्रों को यह निर्देश दिया था कि वे असद खां को वजीर बनाए? इसका जवाब है औरंगजेब ने अपनी वसीयत लिखकर अपने पुत्रों को यह निर्देश दिया था कि वे असद खां को वजीर बनाए। चालीसवां, व्हिटनी ह्यूस्टन किस क्षेत्र से संबंधित थे? इसका जवाब होगा वो पॉप गायकी से संबंधित थे।
तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक यहीं समाप्त होता है। हमने आज जितने भी क्वेश्चन को डिस्कस किया है, इन सबका PDF हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आपको किसी टॉपिक या विषय के बारे में और जानना है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।